हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. So आज हम बात करेंगे जी इंटरव्यू के बारे में। इंटरव्यू के बारे में काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे, अभी KVs वालों के लिए तो स्पेसिफिकली है। सो, ये इंटरव्यू की मैंने डिसाइड किया है फाइव वीडियोस की सीरीज आपको देखने को मिलेगी और उन पांच वीडियोस में मैं सारी की सारी चीज़ें कवर कर दूंगी जो आपको पता होनी चाहिए इंटरव्यू आप जब देने जाएं तब। अब ये इंटरव्यू आपका KVs का भी हो सकता है, डी ट्रिपल एस भी, या जहां भी टीचिंग का इंटरव्यू होगा उसके लिए आपको ये हेल्प करने वाली है सारी की सारी वीडियोस। आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट में हेल्प करेंगी, प्लस इस चीज में हेल्प करेंगी कि किस तरीके की चीजें होती हैं या आपने अब तक नहीं पढ़ाया है, एक्सपीरियंस नहीं है आपको, तो आप कैसे चीजों को फेस करेंगे। ठीक है, तो हर एक वीडियो, पांच की पांच वीडियोस आपको रिपीटेडली देख के ये जानने की कोशिश करनी है कि आपकी पर्सनैलिटी में क्या चीजें नहीं है, क्या चीजें आपको थोड़ा सा क्या करनी है, इनकलकेट करनी है, Inculcate Learning देख के। ठीक है, तो सबसे पहले हम आज की वीडियो में तो ये बात करेंगे स्पेसिफिकली कि इन जनरल क्या-क्या क्वेश्चंस उठते हैं आप लोगों के दिमाग में, प्लस इंटरव्यू की प्रिपरेशन शुरू कैसे करें, मतलब घर पे ही करनी है ना, तो शुरू कैसे करें, because बहुत सारों को ये डाउट है कि उनका इंटरव्यू लिस्ट में नाम आएगा या नहीं आएगा, अगर मैं स्पेसिफिकली KVs की बात करूं तो। सो आप लोग इन वीडियोस को देख के अपने घर पे ही खुद के लिए प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए चीजों की, अपनी पर्सनालिटी में इंप्रूवमेंट कीजिए। इन केस आपका नाम आता है इंटरव्यू लिस्ट में उसके बाद, तो आप क्या कर सकते हैं, बाद में मॉक इंटरव्यूज दे सकते हैं। वो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आपके आसपास जो भी मॉक इंटरव्यूज कंडक्ट करवा रहे हो आप वहां जाके इंटरव्यू फेस कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन उठता है जी, इंटरव्यू रोल क्या है, मतलब इंटरव्यू का क्यों क्यों ले रहे हैं इंटरव्यू, क्या जरूरत है इंटरव्यू लेने की। सो इट्स इंटरव्यू, यानी बेसिकली वो जो इंटरव्यू बोर्ड है, जो पैनल मेंबर्स बैठे होंगे, वो आपके बारे में जानना चाह रहे हैं। ओके, रिटर्न जो आपका एग्जाम हुआ था उस रिटर्न एग्जाम से आपकी नॉलेज ऑलरेडी चेक हो चुकी है। ओके, तो स्पेसिफिकली आपकी नॉलेज चेक नहीं हो रही है बिकॉज आपके रिटर्न एग्जाम में अच्छे मार्क्स आए हैं तभी आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है। सो इट्स ऑलरेडी प्रूव्ड कि आप, मतलब नॉलेज है आपको अपने सब्जेक्ट की। ठीक है, वो बुला क्यों रहे हैं आपको, इसलिए बुला रहे हैं कि आप कैसा पढ़ाते हैं, क्या आप जो पढ़ाते हैं वो बच्चों को समझ आ पाएगा, इफेक्टिव टीचिंग हो पाएगी, कम्युनिकेशन आपका कैसा है, आप कम्युनिकेट कर पाएंगे भी या नहीं कर पाएंगे, बिकॉज रिटर्न से आपकी नॉलेज चेक हो गई, आता है, बट बहुत बार आपने देखा होगा खुद के भी टीचर्स को कि कई बार चीजें उनको पता होती हैं, हमें समझ आ जाता है कि उनको नॉलेज है पर्टिकुलर सब्जेक्ट की, बट वो कन्वे नहीं कर पा रहे हैं। सो क्या आपके साथ भी वही दिक्कत तो नहीं है, वो चीज तो नहीं है कि आप कन्वे ना कर पाए, कि आता तो आपको सब कुछ है बट आप समझा नहीं पा रहे, वो सबसे बड़ा इश्यू हो जाएगा। ठीक है, प्लस आपकी बॉडी लैंग्वेज। सो मेजरली तीन चीजें आपकी चेक की जाती हैं जब इंटरव्यू की बात की जाए। एक आपका कम्युनिकेशन, मैं जो भी लिख रही हूं अगर आपको नहीं दिखे तो इट्स ओके, मैं बोल रही हूं सेम चीजें। आपका कम्युनिकेशन, दूसरी आपकी बॉडी लैंग्वेज, और तीसरी चीज चेक की जा रही है कि आप इफेक्टिव टीचिंग कर पा रहे हैं या नहीं। इसीलिए जो आपकी डेमो क्लास है, जो आपसे पढ़वा के देखा जाएगा, उसके मार्क्स हाफ हाफ कर रखे हैं। ओके, यानी तीस नंबर का अगर इंटरव्यू है सो फिफ्टीन का जो है आपका टीचिंग डेमो लिया गया और फिफ्टीन बाकी चीजों की। ओके जी, सो, इसके बारे में डिटेल में आज बात करते हैं। दूसरी चीज उठती है कि हम एग्जैक्टली ये नहीं बता सकते कि आपसे क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ऑब्वियस है वो अलग लोग हैं, मैं अलग हूं या और भी टीचर सब अलग होते हैं। सो वो इंडिविजुअल डिफरेंसेस की वजह से उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से क्वेश्चन को फ्रेम करते हैं, right. So but most common questions कौन से पूछे जाते हैं हम उनको प्रिपेयर कर सकते हैं। अगर हमने ये क्वेश्चंस प्रिपेयर कर लिए, इस चीज में हमारा टिक मार्क हो गया, सो उससे क्या होगा कि जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे आप उनमें नर्वस फील नहीं करेंगे, बिकॉज आपने कुछ एक चीजें ऑलरेडी प्रिपेयर कर रखी हैं, अपना बेस्ट आंसर ऑलरेडी आपके दिमाग में है कुछ चीजों को लेके। ओके, इसमें भी रट्टाफिकेशन नहीं करनी है। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अगर ये देखें ना, कई बार आप गूगल पे या वीडियोस में डाल के देखेंगे यूट्यूब पे कि मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस, तो वहां पे ना बहुत सारे वीडियोस में आपको आंसर मिल जाएंगे साथ के साथ। वो आंसर मत देखिए, बिकॉज अगर आपने वो आंसर देखा तो आप कहीं ना कहीं ये जानना चाहेंगे, ये करना चाहेंगे कि इसी तरीके का आंसर मैं भी फ्रेम कर लेती हूँ और या कर लेता हूँ और याद कर लेता हूँ। सो वो चीज नहीं करनी है आपने। मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए, बट उन क्वेश्चंस का आंसर आप अपने हिसाब से रेडी करेंगे, ठीक है जी। सो, दूसरी हमारी जो वीडियो रहेगी वो रहेगी मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस की। तीसरी रहेगी डेमो क्लास की, कि आप डेमो क्लास कैसे दें, किस तरीके की चीजों को यूज करें, किस तरीके से पढ़ाने की कोशिश करें। ओके, वो हमारा फिर पीआरटी, पीजीटी और टीजीटी इनके हिसाब से थोड़ा सा डिफरेंशिएशन हो जाता है टीचिंग मेथड में, बिकॉज अगर पीआरटी है तो अलग तरीके से आप बच्चों को पढ़ाएंगे कि उनको समझ आए, टीजीटी है तो अलग तरीके से, बट पॉइंट सिर्फ इतना सा है कि क्या समझ आ रहा है, क्या आप इफेक्टिवली टीच कर पा रहे हैं। और मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि इफेक्टिव टीचिंग मतलब अगले वाले को समझ भी आ रहा है, ठीक है जी। फोर्थ वीडियो हमारी रहेगी बॉडी लैंग्वेज के ऊपर कि किस तरीके से आपको अपनी बॉडी लैंग्वेज का ध्यान रखना है। एंड फिफ्थ विल बी जो आप मिस्टेक्स यूजुअली होती हैं और जिनको आप अवॉइड कर सकते हैं। सो ये पांच वीडियोस हमारी होने वाली हैं और इन पांच में से हम सबसे पहले बात करते हैं कि इंटरव्यू का रोल क्या है, क्या चीजें चेक होंगी और आपके जो इन जनरल क्वेश्चंस होते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। प्लस किसी ने बोला था कि मुझे तो यही समझ नहीं आ रहा कि इंटरव्यू की तैयारी शुरू कहां से करूं, तो आप कहां से शुरू कर सकते हैं, एक बार उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखिए कि जब भी आपका इंटरव्यू होगा ना, सो जो इंटरव्यू पैनल होगा या जो इंटरव्यू बोर्ड होगा उसके अंदर आपको बहुत सारे चार या पांच, चार तो मिनिमम ऐसे टीचर्स देखने को मिलेंगे, बोर्ड मेंबर्स जिनको हम बोल देते हैं। सो उन बोर्ड मेंबर्स में एक तो साइकोलॉजिस्ट होता है यूजुअली। अब ये जो साइकोलॉजिस्ट होगा ये चीजें चेक करेगा कि आप जो बोल रहे हैं और जो आपके दिमाग में चल रहा है क्या वो चीजें मैच कर रही हैं। मतलब हम मानते हैं कि वो एग्जैक्टली दिमाग नहीं पढ़ सकता, बट आपकी बॉडी लैंग्वेज से, चीजों से उसको आइडिया हो जाएगा कि नर्वसनेस है या नहीं है। अगर आप नर्वस हैं तो उनको पता चल जाएगा। अगर आप थोड़े से एंजाइटी हो रही है या आपको क्वेश्चन नहीं आता, आप क्वेश्चन घुमाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो सारी चीजें यहां पे पकड़ ली जाएंगी, ठीक है। दूसरा आपका रहेगा जी सब्जेक्ट एक्सपर्ट।
यानी कि जो आपसे सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे प्लस आपसे जो डेमो लिया जाएगा उनसे रिलेटेड चीजें ये चेक करेंगे कि जो डेमो है वो ठीक से, डेमो मतलब आप पढ़ा किस तरीके से रहे वो तो सब देखेंगे, बट स्पेसिफिकली सब्जेक्ट की नॉलेज आपको किस तरीके से, क्या जो सब्जेक्ट में चीजें, जो सब्जेक्ट एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट डिमांड करता है, क्या आप उन चीजों को पूरा कर पा रहे हैं। सो वो रहेगी आपकी सब्जेक्ट एक्सपर्ट। एक हमारे सिलेबस में करंट अफेयर्स भी होता है, सो आप करंट से कितना ताल्लुकात रखते हैं, मतलब आप जो है अगर education में हैं आप स्पेसिफिकली, क्योंकि आप टीचिंग का इंटरव्यू देने जा रहे हैं, सो आसपास क्या चल रहा है, कोई नई स्कीम आई है education की, मान लो आपसे इन्होंने पूछ लिया सफल क्या है, ठीक है, तो आपको पता तो होना चाहिए ना करंट में क्या चीजें हैं, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि करंट में जो चीजें चल रही हैं वो आपको पता हो। ओवरऑल हम ये बोल सकते हैं कि ये लोग क्या देखेंगे, ये देख रहे हैं आपकी ऑल राउंड पर्सनैलिटी। सो आपको ऑलराउंडर होना बहुत जरूरी है जी। आपकी पूरी की पूरी पर्सनालिटी चेक हो रही है कि आप किस तरीके से खड़े हो रहे हैं, किस तरीके से बैठ रहे हैं, कैसा आपका ड्रेसिंग स्टाइल है, ड्रेसिंग सेंस कैसा है, वो सारी चीजें ये लोग चेक करेंगे, ठीक है। सो I think इतना आपको क्लियर है कि इंटरव्यू में क्या-क्या चीजें आपकी चेक हो रही हैं, ठीक है। अगर नहीं क्लियर हुआ तो एक बार और लिख देती हूं मैं यहाँ पे। सबसे पहले आप किस तरीके से आपकी बॉडी लैंग्वेज, जैसे ही हम एंटर करेंगे तो बॉडी लैंग्वेज, जिसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगी। बॉडी लैंग्वेज के बाद आपका कम्युनिकेशन, कई बार होता है ना आप दिख तो बड़े अच्छे रहे हैं, पर्सनैलिटी बड़ी अच्छी है आपकी, लेकिन जैसे ही आपने बोलना शुरू किया और वहीं पे जो है वो बोल देते हैं ना एक कहावत में कि गुड़ गोबर कर दिया, सो वो वाली सिचुएशन यहाँ नहीं होनी चाहिए। कम्युनिकेशन का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि आपको फ्लुएंट इंग्लिश आती हो, ओके। जो हमारा एग्जाम लिया जाता है उसमें भी हमें पता है कि इंग्लिश और हिंदी तो कंपलसरी है, वो हमसे पूछी जाती है 10-10 नंबर की, जिससे ये समझ आता है कि वो ये नहीं चाह रहे कि आपको ऐसे हाई फाई लेवल की इंग्लिश आती हो, बट वो ये चाह रहे हैं कि अगर कोई चीज आपसे बात पूछी जा रही है या कोई कम्युनिकेशन हो रहा है, क्या आपको समझ आ रहा है, क्या आप अपनी बात थोड़ा सा इंग्लिश में भी कन्वे कर पा रहे हैं, कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। रीजन बीइंग KVS है ये, ओके। KVS में कहां जाएंगे आप, आपकी पोस्टिंग कहीं भी हो सकती है, जरूरी नहीं है आपके ही स्टेट में हो। मान लो आपकी पोस्टिंग हो गई ओडिशा में और आप हैं हरियाणा से, दिक्कत कहां हो जाएगी? आपको लोकल लैंग्वेज हरियाणवी तो आती थी, आपको हिंदी भी आती है, इंग्लिश में आपका हाथ तंग है, ओडिया आपको आती नहीं है, इन बच्चों को समझाएंगे कैसे? सो, इनकी ये एक्सपेक्टेशंस बिल्कुल जायज हैं कि आप इंग्लिश और हिंदी आपको इतनी आती हो कि आप चीजों को समझा पाएं। और अगर मैं ये बोल रही हूं कि कम्युनिकेशन, तो that means simple सी बात है कि आपकी जो बात है, आपके दिमाग में जो चीजें चल रही हैं वो आप सामने वाले को कन्वे कर पाएं। अगर यहां पे गड़बड़ हो गई, अगर ये बैड कम्युनिकेशन हो गया या गड़बड़ आ गई कहीं, या आप बीच में अटक गए या समझा नहीं पाए, ठीक है, जहां पे अटक जाए, इंग्लिश में नहीं समझ आ रहा, हिंदी में समझाइए, बट समझाइए। उस चीज में आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि it's okay, bilingual चलिए, मिक्स समझा दीजिए, तो वो चीज आपकी एक जो कॉन्फिडेंस है ना, वो चीज क्लैरिटी के साथ दिखना चाहिए।
अगर कॉन्फिडेंस नहीं दिखा, और ओवर भी नहीं दिखना चाहिए, हाँ ओवर कॉन्फिडेंस साफ झलक जाता है कि इसको पता नहीं है बट चीजें हो रही हैं, मतलब इसको ये घुमाने की कोशिश कर रही हैं। तो आपको यहाँ पे कॉन्फिडेंस के साथ साथ एक और चीज जो हम बचपन से पढ़ते हैं ना, honesty is the best policy, वो ऑनेस्ट रहना है। पहले आपको खुद के साथ ऑनेस्ट रहना है, दूसरा आपको बोर्ड मेंबर्स के साथ ऑनेस्ट रहना है कि अगर कोई चीज आपको नहीं पता, मतलब ऐसा कोई वर्ड उन्होंने पूछ लिया या ऐसे कोई स्कीम पूछ ली जिसका आपने नाम तक नहीं सुना है, सो आप उस क्वेश्चन को पोलाइटली हैंडल कीजिए कि सर मैम मुझे इस चीज के बारे में नहीं पता या I don't know about it but I definitely read about it, मैं जाने के बाद एक बार इसको पढ़ के जरूर देखूंगा या जरूर देखूंगी कि है क्या ये चीज, ठीक है। तो वो एक, वो जो लर्नर की भावना होती है ना, मतलब ऐसे लेके नहीं जाना है कि मुझे ही सब कुछ आता है, स्पेसिफिकली बोर्ड मेंबर्स के सामने, क्योंकि ऑब्वियसली वो थोड़े एक्सपीरियंस्ड हैं, काफी एक्सपीरियंस्ड हैं, थोड़े भी नहीं, तो वो आपकी सारी चीजें पकड़ लेंगे, ठीक है। Honesty is the best policy. So एक लर्नर की तरह आप जाइए वहां पे कि आप सिखा रहे हैं बट नोबडी इज परफेक्ट, इस माइंडसेट के साथ आपको जाना है, क्योंकि कोई भी परफेक्ट नहीं होता ना। अगर परफेक्ट होते तो मतलब की बात ही क्या थी ना, फिर तो एक आइडियल संसार बन जाता हमारा। So nobody is perfect, but आपको परफेक्ट की तरफ, परफेक्शन की तरफ आप कोशिश कर सकते हैं जाने की, क्योंकि सब कुछ सबको नहीं आता, मुझे भी नहीं आता, आपको भी नहीं आता, बोर्ड मेंबर्स बैठे हैं उनको भी नहीं आता सब कुछ, तो बहुत सारी ऐसी चीजें भी होंगी जो शायद आपको पता हो उनको ना पता हो। सो इट्स ओके, जैसे ही आपका कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता हो, कहीं गड़बड़ हो जाए, या आप मान लो आपसे जो है पेरेंट्स के बारे में या कोई ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया और मान लो आपके पापा के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया या मम्मी पे कर लिया और आपके पापा मम्मी में से कोई एक नहीं है, मतलब ऐसा होना नहीं चाहिए बट स्टिल एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। सो वहां पे क्या होता है, बच्चे इमोशनल हो जाते हैं, जो लर्नर्स हैं या जो टीचर के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं, वो थोड़ा सा नर्वस होके और एक इमोशनल मोमेंट आ जाता है। बट इमोशनल होना इज ओके, बस उस इमोशनल मोमेंट से जल्दी से आपको निकल के और क्वेश्चंस पे फोकस करना है कि आपसे क्या पूछा जा रहा है, ठीक है जी। सो आई थिंक ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी कि कॉन्फिडेंस के साथ आपको आंसर करना है। ओके, कम्युनिकेशन आपका अच्छा होना चाहिए बायलिंगुअली, कि आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में अच्छे से कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। अब ना दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपसे, एक तो आपकी सब्जेक्ट नॉलेज से, सब्जेक्ट से भी तो क्वेश्चन पूछेंगे ना जो डेमो आप दे रहे हैं, तो जब आपके सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो अगर आपका गलत हो जाए तब क्या, एक क्वेश्चन गलत हुआ कोई बात नहीं, दो गलत हुए चलो इट्स ओके, बट अगर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कॉन्टिन्यूटी में गलत हो रही हैं, वो एक आपके लिए बहुत नेगेटिव साइन हो जाएगा कि आप आके वापस से किसी और इंटरव्यू की तैयारी शुरू कीजिए, बिकॉज सब्जेक्ट नॉलेज उन्होंने चेक तो कर ली आपकी रिटन एग्जाम से, बट क्या आती है, तो वो जो डेमो हो रहा है या सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो बेस्ट टीचर की क्वालिटी सबसे पहले यही होगी, एक तो communication, body language plus subject knowledge. तो आपके सब्जेक्ट पे आपकी कमांड होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि आपको आपका सब्जेक्ट ही नहीं आता तो वहां पे चीजें गड़बड़ा जाएंगी, ठीक है जी। सो आई थिंक मैंने काफी सारे क्वेश्चंस, ओके एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन और, जब वो होता है ना आपसे क्वेश्चन किस चीज से रिलेटेड पूछे जा रहे हैं, आपने जो फॉर्म भर के दिया था उससे रिलेटेड पूछे जा रहे हैं। ओके, अब आपने जो फॉर्म भर के दिया था उसमें आपने लिख रखी है बहुत सारी चीजें, आपने हॉबी मेंशन कर दी, हॉबी के साथ साथ आपने ये मेंशन कर दिया कि कितने मार्क्स थे आपके, क्योंकि डिटेल्स तो आप भरते ही हैं, टेंथ में कितने थे, ट्वेल्थ में कितने थे, मास्टर्स में या बैचलर्स में या B.Ed में, M.Ed में, इस तरीके से जहां पे भी आपके मार्क्स में ड्रॉप हो, मान लो टेंथ में, ट्वेल्थ में, देन बैचलर्स, बीए या बीएससी जो भी आपने किया है, ठीक है, अगर आपने मास्टर्स कर रखी है तो वो मैं इंक्लूड कर रही हूँ एक बार के लिए, देन यहाँ पे आपने या तो B.Ed कर रखी होगी और अगर आपने हायर डिग्री कर रखी है तो M.Ed भी होगी। ओके, अगर आपके टेंथ में बहुत अच्छे मार्क्स हैं, 95 मार्क्स आ गए, एग्जाम्पल ले रही हूँ, किसी के 95 नहीं तो भी दिक्कत नहीं है। ओके, यहाँ पे आपके ड्रॉप हो गया मार्क्स में कि यहाँ पे आपके 85 आ गए, यहाँ पे फिर से ठीक है, B.Ed में कम आ गए, तो वो जो फ्लक्चुएशन है ना आपके एकेडमिक्स का, उसके लिए आपके पास एक ऑनेस्ट रीजन होना चाहिए, एक लॉजिक रेडी करके जाइए। हो सकता है वो डायरेक्ट आपसे ये पूछ ले कि मतलब उनके सामने तो वो परफॉर्मा है ना जो आपने फिल करके दिया है, सब कुछ उस परफॉर्मे के बेसिस पे ही चीजें होंगी। तो वो इंटरव्यू किस तरफ जा रहा है वो आप जो उस फॉर्म में भर रहे हैं, आप लीड कर रहे हैं उस इंटरव्यू को। सो वो टेंथ ट्वेल्थ या जहां पे भी मार्क्स का ड्रॉप है, उस ड्रॉप के लिए एक रीजन रेडी करके जाइए कि क्यों नहीं आए, क्या चीज गड़बड़ हो गई, और वहां पे ऑनेस्ट रहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने B.Ed सिर्फ इसीलिए कर ली कि ठीक है हो रही है। सो बी ऑनेस्ट कि सर ये मैम जो है कि पहले ही ऐसे लगता था कि ये चीज नहीं होती है, मतलब ठीक है कंपलसरी है तो कर लेते हैं, बट जब शुरू की चीजें तो सिर्फ पासिंग मतलब एक एलिजिबिलिटी के लिए किया, बट बाकी काम जो है मैंने अपने पर्सनैलिटी पे पूरा किया है। ओके, सो वो एक रीजन जो है ना, लॉजिकल रीजन, वो आपके पास डेफिनेटली होना चाहिए। ठीक है जी। हॉबी, जो भी आप हॉबी मेंशन कर रहे हैं, एक चीज मैं पहले ही बता देती हूँ, हॉबी और इंटरेस्ट में डिफरेंस होता है जी। अगर हॉबी आपसे पूछ ली और आपने वहां पे लिख रखा है क्रिकेट, आपने लिख रखा है कोई स्पोर्ट, या आपने लिख दिया बास्केटबॉल, कोई भी चीज लिख दी, उसके बारे में पता हो, क्रिकेट लिख दिया और आपको ये नहीं पता कि रिसेंटली कौन सा मैच हुआ है, रिसेंटली कौन जीता है या टी ट्वेंटी किसने जीता था, तो आप प्रॉब्लम में आ जाएंगे। सो, जो भी हॉबी आप मेंशन कर रहे हैं, या आपने मान लो आपने हॉबी लिख दी कुकिंग, ठीक है, आपने लिख दी सिंगिंग, तो क्या सिंगिंग में रोज प्रैक्टिस करते हैं आप, क्या चीज हो रही है? ओके, तो वो चीज पॉइंट सिर्फ इतना है। हॉबी देखिए, हो सकता है सिंगिंग में आपका इंटरेस्ट हो, कुकिंग में आपका इंटरेस्ट हो, लेकिन हॉबी वो होगी कि जिस इंटरेस्ट के लिए आप टाइम निकाल रहे हैं। आपने हॉबी लिख दी फोटोग्राफी, उन्होंने पूछ लिया कि फोटोग्राफ्स तो फिर होंगे एक आधी आपके पास, तो वो आपकी खींची हुई, ठीक है, तो क्या वो चीज है? अगर वो नहीं है दैट मीन्स वो आपका इंटरेस्ट तो है बट वो आपकी हॉबी नहीं है। अगर आपकी कोई हॉबी नहीं है सो बी ऑनेस्ट, वहां पे कुछ मत लिखिए कि कोई हॉबी नहीं है, बात खत्म, ठीक है। तो हॉबी वाला सेक्शन आप खाली भी छोड़ सकते हैं कि पढ़ाई में या कामों में, जैसे बहुत सारी हाउसवाइफ्स होती हैं या वो बहुत सारी ऐसी लेडीज भी होती हैं जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी में फंसी हुई होती हैं, या बच्चे हैं, चीजें हैं, उसके बाद भी आप पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। सो बी ऑनेस्ट की बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, हॉबी का तो कभी टाइम ही नहीं निकला। ऐसे बहुत सारे जो है मेल काउंटर पार्ट भी हो सकते हैं कि जल्दी जॉब करनी पड़ गई या प्राइवेट जॉब करनी पड़ गई, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर थी तो आपकी हॉबी डेवलप होने का टाइम ही नहीं मिला। सो पॉइंट ये है कि हॉबी में अगर कुछ लिख रहे हैं so be honest to that. अगर कोई हॉबी नहीं है तो उसको रहने दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आपने कोई हॉबी मेंशन नहीं की। ओके, जो फॉर्म आप भरेंगे उस फॉर्म में आपको ऑनेस्ट रहना है जी। उस फॉर्म में सारी चीजें मेंशन होनी चाहिए कि वो जो आपने डीएफए या जो भी क्वेश्चन का फॉर्म आपसे भरवाया गया है वो क्वेश्चन आपकी वहां पे कुंडली तैयार कर रहा है। आप ये लगा के चलिए, ये जो फॉर्म आपने फिल किया है अगर इसमें कोई गलत इंफॉर्मेशन है तो वहां पे आप, क्योंकि झूठ तो बोलना पड़ेगा अगर गलत इंफॉर्मेशन है तो, और वहां पे फंस जाएंगे। ठीक है, सो कहीं पर भी आपको झूठ नहीं बोलना है, ऑनेस्ट रहिए। मिलनी होगी तो मिल जाएगी, नहीं मिलनी होगी तो कोई बात नहीं, मिलेगी। और अगर आप ऑनेस्ट रहेंगे ना सो डेफिनेटली चीजें मिलेंगी और आप सिलेक्ट होंगे। आप ये लगा के चलिए आपका रिटर्न क्वालिफाई है और आप सिलेक्ट होने के लिए ही जा रहे हैं। ठीक है, सो ये कुछ एक चीजें हो गई, नेचुरल रहना है वाली वगैरह वगैरह। And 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 emotional breakdown वाला पॉइंट भी मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया है, काफी कुछ चीजें एक्सप्लेन कर दी हैं। सबसे बड़ी चीज, डर लग रहा है इंटरव्यू से, ठीक है, डर लग रहा है प्लस तैयारी कहां से शुरू करें, इस पे आ जाते हैं अब लास्ट पॉइंट। सो डर लग रहा है, ये जो डर है ना ये बहुत सारे लोगों को बिल्कुल ऐसे गड्ढे में बिठा देता है। यानी कि आपको सब कुछ आता है, आपकी पर्सनैलिटी भी अच्छी है, लेकिन आप इतने नर्वस थे कि वहां पे डांवाडोल हो गया। वो चीज नहीं होनी चाहिए। आपको नर्वस की बजाय सी सी यानी काम एंड कॉन्फिडेंट रहना है। अगर आप काम होंगे तो आप कॉन्फिडेंटली आंसर भी कर पाएंगे और चीजें स्मूथली जाएंगी। ओके, सो इन दो चीजों का आपको ध्यान रखना है कि डरना नहीं है, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, नहीं होगा, यही एक माइंडसेट लगा के चल पड़ी है ना, क्योंकि आप खुद से इतनी एक्सपेक्टेशन अगर कर लेंगे कि बस सब कुछ हो गया, ये वो बहुत ओवर सपने देख लिए, उसकी वजह से यहाँ पे आप डर जाएंगे, क्योंकि वो एक्सपेक्टेशन अगर पूरी नहीं हुई तो गड़बड़ हो जाएगी, राइट। सो वो एक्सपेक्टेशन को एक बार के लिए साइड में रखिए, पेरेंट्स की खुद की सारी एक्सपेक्टेशन को साइड में रख दीजिए और इस डर को मन से निकालिए, क्योंकि अगर ये डर होगा तो डेफिनेटली चीजें गड़बड़ होंगी। मोस्टली स्टूडेंट इस डर की वजह से गड़बड़ करके आते हैं। आपको काम रहना है और आपको कॉन्फिडेंट रहना है कि ठीक है, जितना मुझे आता है वो मैं अच्छे से बताने की कोशिश करूंगी या फिर करूंगा। ओके, अब सवाल उठता है कहां से शुरू करें। देखिए ओवरऑल इतना तो आपको समझ आ गया होगा कि पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की बात यहां पे चल रही है। ओके, कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है। तो जो बॉडी लैंग्वेज वगैरह की चीजें हैं जो मैं डालूंगी आगे आने वाले वीडियोस में, उनको देख के थोड़ा सा इंप्रूव करने की कोशिश कीजिए अगर आपकी बॉडी लैंग्वेज सही नहीं है तो। दूसरी चीज, जब आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो शुरू कहां से करें, सबसे बड़ा क्वेश्चन स्टार्ट। तो स्टार्ट कीजिए सबसे पहली चीज सब्जेक्ट नॉलेज से और डेमो प्रिपेयर करने से।
ठीक है, क्योंकि अगर आपके अंदर सब्जेक्ट नॉलेज है और आपने डेमो प्रिपेयर कर लिया है, सो वो चीज वहां पे बहुत हेल्पफुल हो जाएगी कि आपका, अगर आप यहां नहीं भी हुआ, किसी प्राइवेट स्कूल में जा रहे हैं देने के लिए, तो वहां पे भी वो बोर्ड लगा के रखते हैं कि यहाँ पे आपको डेमो दिखाना है। ओके, सो सब्जेक्ट नॉलेज और डेमो से स्टार्ट कीजिए। सबसे पहली चीज कि जो भी टॉपिक, क्योंकि वो आपसे डेफिनेटली पूछेंगे कोई टॉपिक पढ़ा के दिखाइए, ठीक है। सो चाहे आप पीआरटी हो, टीजीटी हो या पीजीटी हो, कोई भी इंटरव्यू आप दे रहे हैं, अपना डेमो प्रिपेयर करना, एक ऐसा टॉपिक चुनिए जिसमें, जिसको आप इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ा सकते हैं। ओके, मान लो आप पीजीटी हैं और आपका बायो का कोई टॉपिक है, तो आप ऐसा टॉपिक चुनिए कि आप बात करते करते जब आप इंट्रोडक्शन देंगे ना, उसी दौरान कोई डायग्राम वहां पे बना दें, तो वो फ्लुएंसी आनी जरूरी है। ओके, सो आपको सब्जेक्ट नॉलेज के हिसाब से पहले डेमो, जो कि आपके 15 मार्क्स का है, तो उस डेमो को प्रिपेयर कीजिए। ऐसा टॉपिक चूज कीजिए जिस टॉपिक पे आप कॉन्फिडेंट हो, उस टॉपिक के बारे में तो मतलब ऐसे पीएचडी कर लीजिए कि उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी आपसे पूछा जाएगा, you will be very fluent in that. Okay, तो सबसे पहले यहां से शुरू कीजिए, डेमो प्रिपेयर कीजिए, उस डेमो की प्रैक्टिस करके देखिए। वो डेमो की प्रैक्टिस का भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी कि कैसे आप कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे होंगे जो एक्सपीरियंस्ड हैं, जिनको सब पता है, पढ़ा रखा है, पर बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने कभी नहीं पढ़ाया। अगर आपने कभी नहीं पढ़ाया, अपने हिसाब से एक डेमो प्रिपेयर कीजिए, एक या दो जो भी हैं। अगर आप लैंग्वेज का कोई भी दे रहे हैं कि पीआरटी या फिर टीजीटी या पीजीटी में हिंदी इंग्लिश आप, आपका सब्जेक्ट है, तो उसमें भी आपको क्या ध्यान रखना है कि आप इस तरीके से करवाएं उसको कि रिदम हो, थोड़ी राइमिंग हो, पोएम हो। तो एक दो पोएम तो आप बिल्कुल ऐसे लर्न करके जाइए और उन पोएम को अच्छे से कैसे कम्युनिकेट करना है वो आपको आता हो। ओके, तो यहां से स्टार्ट कीजिए भाई, फर्स्ट स्टेप टू स्टार्ट। सबसे पहले सब्जेक्ट नॉलेज पे अगर आपका डेमो रेडी है, आपका आधा काम हट गया। दूसरी चीज, दूसरी चीज अब आपको काम करना है अपनी पर्सनालिटी पे, बॉडी लैंग्वेज के ऊपर कि आप कैसे खड़े हो रहे हैं, कैसे बैठ रहे हैं, वो चीजें बाद में आएंगी। पहले डेमो रेडी कर लीजिए, फिर पर्सनालिटी पे फोकस करना है, जो मैं आपको बॉडी लैंग्वेज में कुछ एक टिप्स दे दूंगी, तो वो आप ध्यान रख सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि आप ना इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी है इसलिए वीडियो पे वीडियो देखे जा रहे हैं, सो किसी भी एक टीचर को पकड़िए, उसको गाइड, गाइडेंस उससे लीजिए। अगर आप मेरी देख रहे हैं सो पांचों ये देखिए और अपने ऊपर काम कीजिए। बार बार इंटरव्यू की वीडियोस देखने से कुछ नहीं होगा। ओके, सो वो वीडियोस एक बार देखिए जिसकी आपको देखनी है, जिसको आपको समझ आ रहा है, जिससे आप कनेक्ट कर पा रहे हैं, चाहे वो मैं हूं या कोई और टीचर हो, तो एक बार उनसे गाइडेंस ले लीजिए प्रॉपर। इसीलिए इस इंटरव्यू की सीरीज को मैंने पांच वीडियोज तक लिमिट कर दिया ताकि मैं उसमें सारी चीजें बता दूं। कहने को मैं एक वीडियो में भी बता सकती थी पर वो बहुत लंबी खिंच जाती। सो पॉइंट ये है कि फिर अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर काम कीजिए और डेमो के साथ साथ अपनी कम्युनिकेशन पे काम कीजिए। तो ये तीन चीजों पे आपका काम होना चाहिए, आपका क्या कंट्रोल होना चाहिए, आप क्या बोल रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं, नॉलेज के साथ बोल रहे हैं, फैक्ट के साथ बोल रहे हैं, एक पर्टिकुलर लॉजिक के साथ बोल रहे हैं। ओके, जैसे इनफैक्ट मैं व्लॉग कर रही थी तो अमित का ये क्वेश्चन था, किसी ने अगर व्लॉग देखा होगा तो, कि ईटिंग हॉबी हो सकती है या नहीं? खाना खाना देखा जाए तो ये जरूरत है, तो खाना खाना है hobby is like what, but अगर आप मतलब आप इतने शौकीन हैं खाने के, सो कहीं ना कहीं अगर आपके पास लॉजिक है कि अगला इंसान या बोर्ड मेंबर को भी ये लगे कि बात तो सही कह रहे हैं भाई, तो कोई भी चीज है, आप कुछ भी लिख रहे हैं ना, उसके पीछे लॉजिक होना चाहिए जिसको आप फैक्ट के साथ प्रूव कर पाए, ठीक है। सो कोई भी चीज हो फैक्ट के साथ प्रूव करनी है, यहां से शुरू कीजिए। कंक्लूड करती हूं मैं, सब्जेक्ट नॉलेज से शुरू कीजिए, डेमो प्रिपेयर करना, अपना कंटेंट प्रिपेयर करना, लेसन प्लान आपको B.Ed में बनाने सिखाए होंगे तो वहां से शुरू कीजिए कि कैसे पढ़ाएंगे, उसको कोशिश कीजिए कि बोल बोल के देखें या एक बोर्ड पे पढ़ा के देख लें, छोटा सा बोर्ड ले आए, सो वो सारी चीजें होनी चाहिए। कम्युनिकेटिव स्किल्स आपकी अच्छी होनी चाहिए कि आप कन्वे कर पाएं चीजों को, एंड आपकी पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए कि उनका मन करे, बिकॉज वो आपको सेलेक्ट करने के लिए बैठे हैं तो उनका भी मन करे कि आप जो है सिलेक्ट हो जाएं, ठीक है। तो सिलेक्शन आपका हो जाएगा अगर आपने अपनी पर्सनैलिटी पे, अपनी क्वालिटीज के ऊपर, अपनी, अच्छा साइकोलॉजिस्ट बैठा है तो पॉजिटिव एस्पेक्ट रखिए, जो पेडागोजी में सारा का सारा मैंने पढ़ाया है ना, वो बिल्कुल ऐसे खून में उतरना चाहिए आपके बॉडी के अंदर कि जो भी आप बोलें वो एक पॉजिटिव ऑप्टिमिस्टिक वे में बोलें, आशावादी या एक उम्मीद के साथ बोलें चीजों को कि हाँ सर हो सकती हैं ये चीजें या हम कर सकते हैं, किस किस तरीके से कोई चीज कर सकते हैं, तो वो आपका एक नजरिया, आपका एस्पेक्ट होना चाहिए, ठीक है जी। सो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा कि आपको प्रिपरेशन कहां से शुरू करनी है। ओके, प्रिपरेशन डेमो से शुरू करनी है, बाकी चीजें कि और बाकी चीजों का क्या रोल रहेगा, बॉडी लैंग्वेज, क्या क्या चीजें अवॉइड कर सकते हैं, वो हम फिर नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, ठीक है जी। कुछ भी क्वेश्चन हो सो इसी के नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका आंसर करने का ट्राई करूंगी। कोई कंफ्यूजन दिमाग में रखना नहीं है, आपको सब समझ आना चाहिए, आपको एक क्लियर गाइडेंस होनी चाहिए कि कब क्या और कैसे करना है, ठीक है। So this was all about today, thank you so much for watching. अब इतनी सारी हेल्प, अगर थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो आपकी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, and be happy, keep smiling, be consistent in your studies, और इन चीजों को करना शुरू कीजिए, work on yourself. Thank you.